Hello and welcome to our YouTube channel J K Exam Trip. My dear friends, Government College of Physical Education Gadoora Ganderbal जो Kashmir के अंदर है, उनकी तरफ से एडमिशन नोटिफिकेशन निकाला गया है। तो इस वीडियो में हम इसी के रिलेटेड बात करेंगे। तो ये जो नोटिफिकेशन आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है, ये b.p.ed के एडमिशन के लिए निकाला गया है। b.p.ed यानी कि Bachelor of Physical Education for the academic session twenty twenty two to twenty twenty three. तो जो भी कैंडिडेट्स b.p.ed की एडमिशन करवाना चाहते हैं इस कॉलेज के अंदर, वो कैंडिडेट्स जो है अब अपना अपना एडमिशन फॉर्म जो है ऑनलाइन फिल कर सकेंगे। तो इसकी अगर एलिजिबिलिटी की बात की जाए तो जो भी कैंडिडेट्स इस b.p.ed के b.p.ed में एडमिशन लेना चाहते हैं, उनकी एलिजिबिलिटी की बात की जाए तो फर्स्ट चीज़ जो है, ये कैंडिडेट जो है ये जे एंड के यू टी का रहने वाला होना चाहिए, resident of J and K U T. उसके बाद जो है वो ग्रेजुएट होना चाहिए किसी भी स्ट्रीम के अंदर फ्रॉम अ रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी। तो उसके बाद जो है अगर परसेंटेज की बात की जाए तो ग्रेजुएशन में जनरल कैटेगरी की जो परसेंटेज है वो है फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स, यानी कि अगर आपकी जनरल कैटेगरी है तो ग्रेजुएशन के अंदर आपके फोर्टी फाइव परसेंट मार्क्स हैं तो आप b.p.ed के एडमिशन के लिए एलिजिबल हैं। ये है जनरल कैटेगरी की बात। तो अगर दूसरी रिजर्व कैटेगरी की अगर हम बात करें, पी एस पी हो गया, एस टी एस सी वगैरह, आर बी ए, तो उनकी जो है ग्रेजुएशन में फोर्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। अगर फोर्टी परसेंट से मार्क्स आपके कम हुए तो फिर आप जो है b.p.ed के एडमिशन के लिए एलिजिबल नहीं होने चाहिए, फिर उसके लिए आप एलिजिबल नहीं हैं। तो उसके बाद जो है स्ट्रीम की अगर बात की जाए तो ग्रेजुएशन जो है आपकी किसी भी स्ट्रीम में होनी चाहिए, लेकिन forty five percent general category और फोर्टी परसेंट मार्क्स जो है वो आपके होने चाहिए रिजर्व कैटेगरी में। Then उसके बाद आपको क्या होना चाहिए जी, and having sport participation at least, और उसके बाद आपने किसी भी स्पोर्ट के अंदर पार्टिसिपेट किया होना चाहिए एटलीस्ट किस लेवल तक, इंटर डिस्ट्रिक्ट, इंटर स्टेट या इंटर कॉलेज लेवल तक, in a recognise sport event के अंदर आपने जो है क्या होना चाहिए, पार्टिसिपेशन की होनी चाहिए। तो तभी जो है आप इस एडमिशन के लिए एलिजिबल होंगे। तो उसके बाद जो है अगर आपको इस इनकी एडमिशन पॉलिसी जाननी है तो ये आप वेबसाइट इनकी विज़िट करके वहाँ पर जो है देख सकते हैं और एलिजिबिलिटी चेक करना चाहते हैं। और दूसरी जो डिटेल्स है, अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने से पहले पहले कंप्लीट डिटेल अगर आपको चाहिए तो आप इनकी वेबसाइट विज़िट कीजिए J K G C O P dot E D U dot in, तो वहाँ से जाके आप देख सकते हैं। तो उसके बाद अब कुछ जो इम्पोर्टेंट डेट्स हैं उनकी बात की जाए तो जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो स्टार्ट हो जाएंगे जी कब, thirtieth of July twenty twenty two से फिल होना स्टार्ट हो जाएंगे। और उसके बाद अगर लास्ट डेट की बात की जाए तो जो लास्ट डेट है वो है twenty second of August twenty twenty two तक लिंक जो है ये एक्टिव रहेगा एडमिशन के लिए। लिंक आपको कहाँ पे मिलेगा, इनकी इस कॉलेज की जो ऑफिशियल वेबसाइट है W W W dot J K G C O P dot E D U dot in, इस वेबसाइट पे आपको एडमिशन लिंक मिलेगा। कब, thirty July twenty twenty two से। तो उसके बाद जो लास्ट डेट है admission submission of admission form वो कितनी है जी, वही है जो हमने ऊपर डिस्कस किया है twenty two of August twenty twenty two. Then उसके बाद जो date of submission of hard copies, किसके साथ जितने भी रिक्विजिट टेस्टिमोनियल्स और फी रिसिप्ट कितनी हो, रुपीज़ टू फिफ्टी की, ये आपको क्या करना है government college of physical education Gadoora Ganderbal के अंदर आपको सबमिट करनी है। कब, twenty fifth of August twenty twenty two तक आपको क्या करना है, जो भी आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करेंगे उसको आपको क्या करना है, उसका प्रिंट आउट लेके हार्ड कॉपी जो है अलॉन्ग विद रिक्विजिट डॉक्यूमेंट्स और उसके बाद फी रिसिप्ट के साथ टू हंड्रेड फिफ्टी रुपी की जो फ़ी रिसिप्ट है इसके साथ आपको कॉलेज के अंदर जाके सबमिट करने हैं। तो यहाँ पे आपको नीचे लिखा हुआ लिखा हुआ भी मिल जाएगा कि जो हार्ड कॉपी है along with requisite documents are to be submitted in the office of principal government college of physical education Gadoora Ganderbal in person or through post by or before twenty fifth of August twenty twenty two. आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको फॉर्म ऑनलाइन करना है। फॉर्म फिल करने के बाद आपको क्या करना है, उसका प्रिंट आउट लेना है और जो भी इसके डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड हैं, जो भी डॉक्यूमेंट्स जो है एप्लीकेशन के एप्लीकेशन फॉर्म के साथ लगेंगे वो आपने क्या करना है, उनके कॉपीज़ जो है वो साथ लगा के आपको जो इनका ऑफिस है, प्रिंसिपल ऑफिस जो है कॉलेज का, वहाँ जाके आपको सबमिट करने हैं। कब, twenty fifth of August twenty twenty two से पहले। तो ये जो है आप इनको खुद भी खुद कॉलेज में जाके भी जो है सबमिट कर सकते हैं या फिर आप थ्रू पोस्ट के ज़रिए भी, स्पीड पोस्ट के ज़रिए भी आप वहाँ पे भेज सकते हैं। तो उसके बाद यहाँ पे नीचे एक और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, जो डेट्स हैं किसके लिए, for conduct of physical efficiency test और वाइवे के लिए उसको अलग से नोटिफाई किया जाएगा। तो इसलिए आपको क्या करना है, जो इन कॉलेज की ऑफिशियल वेबसाइट है उसको विज़िट करते रहना है। अगर आपको ज़्यादा डिटेल्स चाहिए तो कॉलेज की वेबसाइट विज़िट कीजिए, ये वाली, तो वो वहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो में आपको बस यही इन्फॉर्मेशन देनी थी। So that's the end of video. Thanks for watching. As always, God bless you all.